नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel PKB EduGyan में। तो दोस्तों कैसे आप सभी, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं यार जो एग्ज़ाम कैंसिल हो गए हैं ट्वेल्थ क्लास के, उसके बाद ग्रेजुएशन में एडमिशन कैसे होंगे DU की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Delhi University की। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के मन में ये डाउट बना हुआ है, इसको थोड़ा सॉल्व करने की कोशिश करेंगे इस वीडियो में। देखते हैं क्या इस न्यूज़ के अंदर लिखा हुआ है यार। तो सबसे पहले तो यही लिखा हुआ है कि अभी तक DU तय नहीं कर पाई है कि ग्रेजुएशन यानी कि कोई भी बैचलर डिग्री के अंदर एडमिशन किस आधार पर होंगे। और बातचीत में दिल्ली विश्वविद्यालय के कार्यकारी कुलपति ने कहा है कि भारत सरकार ने जो निर्णय लिया है कि सीबीएसई परीक्षाएं नहीं ली जाएगी, इसका असर दिल्ली विश्वविद्यालय पर निश्चित तौर पर पड़ेगा, लेकिन मैं छात्रों को निश्चित करना चाहता हूँ कि वो चिंता ना करें। और यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि हम दाखिला करेंगे, कोशिश करेंगे कि दाखिला प्रक्रिया इस तरह की हो जिससे किसी को कोई दिक्कत ना आए। तो ऊपर सबसे पहले तो लिखा हुआ है यार मेरिट पर होंगे दाखिले, हम जो दाखिला करेंगे वह मेरिट के आधार पर ही होगा और जो भी प्रतिभाशाली है उन्हें दाखिले, उन्हीं को दाखिला मिलेगा। सीधी सी बात यही लिखा लिखी हुई है। सीबीएसई भारत का प्रतिष्ठित बोर्ड है, यानी कि सीबीएसई यार एक अच्छा बोर्ड है, उसके पास क्षमता है कि वो अच्छी तरह से मतलब जो बढ़िया या फिर अच्छे स्टूडेंट्स है उन्हीं को ज़्यादा मार्क्स देगी, जो स्टूडेंट्स थोड़े एवरेज है उनको एवरेज, यानी कि उनको थोड़ा आइडिया होना चाहिए कि किस तरह से कौन से स्टूडेंट को कितने नंबर देने चाहिए। तो इतना प्रतिभाशाली बोर्ड तो सीबीएसई है। तो देखते हैं यार बाकी किस तरह का रिजल्ट निकलता है। हमारे विश्वविद्यालय में जो एडमिशन के लिए परीक्षाएं होती है वह नेशनल टेस्टिंग एजेंसी करवाती है और इस बार भी हम देखेंगे कि अगर टेस्ट की आवश्यकता पड़े तो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ही टेस्ट ले लेगी। बाकी यार इनकी नज़र सी यू सेट पर भी है, ये आप देख सकते हो सी यू सी ई टी का जो एग्ज़ाम होता है सेंट्रल यूनिवर्सिटी के अंदर जो एंट्रेंस टेस्ट होता है एडमिशन के लिए, उसके ऊपर भी नज़र है, हो सकता है उसके आधार पर भी एडमिशन ले लिया जाए। तो अभी तक ये भी लिखा हुआ है कि अगले सेशन में जो भी जो क्लासेस लगनी है वो ऑनलाइन ही होगी, ऑफलाइन का कम ही चांस है, ऑनलाइन ही होगी। अगर साथ साथ फिजिकल क्लासेस यानी कि ऑफलाइन लगती है तो वो अच्छी बात हो जाएगी, लेकिन वो सिचुएशन पर डिपेंड करता है। लेकिन बात करते हैं यार एडमिशन की, तो सी यू सेट के आधार पर भी हो सकता है, मेरिट बेस भी हो सकता है जो C B S E board result निकालेगा या फिर जो भी आपका बोर्ड है वहाँ पर रिजल्ट जिस आधार पर आएगा, या फिर कोई एंट्रेंस टेस्ट भी हो सकता है एनटीए के द्वारा कंडक्ट जो करवाया जाएगा। तो भाई यही लिखा हुआ है इस न्यूज़ के अंदर। बाकी मिलते हैं जल्दी अगली वीडियो में, उसके अंदर कुछ और न्यूज़ मिलती है तो आपको बताएंगे।